स्टार्ट करेंगे some very basic concepts of atomic structure, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट। मैं उनको हमेशा सबसे पहले पढ़ाता हूं, चाहे ऑफलाइन क्लास हो चाहे ऑनलाइन क्लास, क्योंकि ये बेसिक कॉन्सेप्ट को मैं पूरे चैप्टर में यूज करूंगा, तो बेहतर होता है कि आप इनको सबसे पहले ही समझ लो, ताकि आगे जब ये, ये यूज हो तो आपको ये ना हो कि ये कहां से आ गया। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। So let us start this section with some basic concepts of chemistry. ठीक है, आ गया, ठीक। Some basic concepts of chemistry, basic होंगे लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। सम बेसिक कॉन्सेप्ट्स, ठीक है, सम बेसिक कॉन्सेप्ट्स। तो बहुत छोटे छोटे कुछ पॉइंट्स हैं बेटा, तीन चार पॉइंट्स हैं, उनको आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहली चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ बेसिक पार्टिकल्स के बारे में। तो इस पूरे चैप्टर में हमें बार बार कुछ ना कुछ पार्टिकल्स आएंगे। तो सम बेसिक, पहला जो पॉइंट है बेसिक कॉन्सेप्ट्स में वो है पार्टिकल्स के बारे में। फंडामेंटल पार्टिकल्स बोल लो या कुछ पार्टिकल्स जो इस चैप्टर में हमें मिलते हैं। तो कुछ पार्टिकल्स से तो आप पहले ही परिचित हो और बाकी कुछ होंगे जो आगे परिचित हो जाओगे। सबसे पहला पार्टिकल है, अगर मैं आपसे बोलूं इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन का मास और चार्ज, ये दोनों प्रॉपर्टीज आपको मालूम होनी चाहिए आगे जितनी भी पार्टिकल्स लिख रहे हैं सबके लिए। For example mass of electron is 9.108, लेकिन उसको लगभग 9.1 ले लेंगे इंटू 10 की पावर माइनस थर्टी वन केजी, केजी बेटा, ठीक है। सो दिस इज 9.108 होता है, लेकिन हमने डेसिमल के दूसरे तीसरे प्लेस पे जाने की जरूरत अभी नहीं है। Charge on electron, charge on electron is equal to what? Charge on electron is minus one point six into ten to the power minus nineteen what coulomb. Coulomb is SI unit of charge, ठीक है। एक बात और, अब आगे इस पूरे चैप्टर में ये जो वैल्यू है ना 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, इस वैल्यू को हम लोग ई से रिप्रेजेंट करेंगे। ध्यान रखना बेटा, ये इलेक्ट्रॉनिक चार्ज का मैग्नीट्यूड है। 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb को अब आगे से हम लोग ई से रिप्रेजेंट करेंगे। बार बार इतना बड़ा चार्ज नहीं लिखना चाहेंगे तो उसको एक सिंपल ई से, जैसे यहां पे जो चार्ज है बच्चे वो एक्चुअली माइनस ई है, माइनस ई है। जो मैग्नीट्यूड है 1.6 point six into ten power minus nineteen, उसको हम ई बोल रहे हैं। तो यहां पे जो चार्ज की वैल्यू है बेटा वो क्या है, माइनस ई। ये तो हो गया इलेक्ट्रॉन। फिर दूसरा प्रोटॉन। अगर मैं प्रोटॉन की बात करूं तो प्रोटॉन का जो मास होता है, mass of proton is 1.6725 Into ten to the power minus twenty seven K G. आप सिर्फ डेसिमल के सेकेंड प्लेस तक 1.67 तक याद कर लोगे तब भी काम चल जाएगा। और चार्ज ऑब्वियसली बेटा यहां चार्ज इसी वैल्यू का पॉजिटिव होता है, तो उसको मैं शॉर्ट में प्लस ई लिख दे रहा हूं। चार्ज की वैल्यू कितनी होती है बेटा? प्लस ई, ठीक है। ये मास ऑफ प्रोटॉन है। फिर अगर मैं न्यूट्रॉन की बात करूं, यहां पे लिख देता हूं, थर्ड पार्टिकल है मेरा न्यूट्रॉन, थर्ड पार्टिकल है न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन। तो mass of neutron is 1.675 into ten की power minus twenty seven K G. 1.675 into ten power minus twenty seven K G. आज की क्लास बहुत एलिमेंट्री होगी लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि यहां कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट बताएंगे जो आगे पूरे चैप्टर में बार-बार यूज होंगे और इनको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है बेटा। तो यहां पे मास ऑफ न्यूट्रॉन 1.675 है और यहां पे 1.6725 है। अब आगे इस पूरे चैप्टर में ये आपको भी करना है, इस पूरे चैप्टर में इवन एग्जाम्स में भी अद-, अगर मेंशन नहीं है न्यूट्रॉन का मास, तो प्लीज मेरा आपसे एक हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि मास ऑफ न्यूट्रॉन को आप लगभग मास ऑफ प्रोटॉन मान लीजिएगा। आगे से इस पूरे चैप्टर में मैं मास ऑफ न्यूट्रॉन को अप्रोक्सीमेटली मास ऑफ प्रोटॉन के बराबर मानूंगा। और चार्ज कितना होता है न्यूट्रॉन पे? ऑब्वियसली जीरो चार्ज होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया न्यूट्रॉन, ये हो गया इलेक्ट्रॉन, ये हो गया प्रोटॉन। ये तीन फंडामेंटल पार्टिकल्स से तो आप बहुत अच्छी तरह से परिचित हो। इस पूरे चैप्टर में कॉन्स्टेंट्स बहुत होंगे, अनफॉर्चुनेटली उनकी वैल्यू आपको याद रखनी होगी। ये जितना भी मास और चार्ज की वैल्यूज हैं ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। चौथा particle fourth is very important, आएगा रदरफोर्ड्स एक्सपेरिमेंट में, जिसको बोलेंगे अल्फा पार्टिकल, ठीक है, अल्फा पार्टिकल। तो अल्फा पार्टिकल और कुछ नहीं बल्कि actually double ionized helium atom होता है। So this is double ionized helium atom, double ionized helium atom मतलब आपको ये वाला जो एटम है ना, He होता है बच्चे, हीलियम एटम, डबल आयोनाइज, आयोनाइज का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को हटाना, आयनाइजेशन का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को हटाना। तो डबल आयोनाइज का मतलब है आप यहां से दो इलेक्ट्रॉन को हटा दो। अगर मैं दो इलेक्ट्रॉन को हटाऊंगा तो इस पे कितना चार्ज आ जाएगा? प्लस टू। इस पे कितना चार्ज आ जाएगा? Plus two. So this is alpha particle, this is alpha particle. Actually helium होता है बच्चे ये टू एच ई फोर, ये हीलियम है, ये हीलियम एटम से दो इलेक्ट्रॉन हटा दोगे तो प्लस टू। और अगर आप हीलियम एटम से दो इलेक्ट्रॉन हटा दोगे ना, तो अगर आप सोचो ध्यान से तो सिर्फ हीलियम का न्यूक्लियस बचेगा, सिर्फ हीलियम का न्यूक्लियस बचेगा। कैसे? अगर मैं हीलियम एटम की बात करूं तो देखो हीलियम के एटम में एक सेंटर पे न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियस में दो protons, two protons plus two neutrons, right, two protons two neutrons, और बाहर, बाहर कितने इलेक्ट्रॉन्स, दो इलेक्ट्रॉन्स, एक इलेक्ट्रॉन ये रहा, एक इलेक्ट्रॉन ये रहा, ये तो हीलियम एटम है। लेकिन अगर मैं इसको डबल आयनाइज करूं, डबल आयनाइज का मतलब है दो इलेक्ट्रॉन को बाहर हटा दो। जब दो इलेक्ट्रॉन को मैं बाहर हटा दूंगा, हटो चलो निकलो यहां से, जब निकल जाएंगे ये दोनों तो इस पूरे पे प्लस टू चार्ज आ जाएगा। और चलिए इनको निकाल ही देते हैं। अगर आप इसको निकाल दोगे बेटा, अगर इसको निकाल देंगे तो अब बचा क्या, सिर्फ हीलियम का न्यूक्लियस बचा है। सो हीलियम का न्यूक्लियस है, तो alpha particle is also helium nucleus, helium nucleus, ठीक है। चलिए इसका मास और चार्ज बताते हैं, मास और चार्ज बताते हैं। मास ऑफ अल्फा पार्टिकल जल्दी से बताओ, मास ऑफ अल्फा पार्टिकल। देखो दो तो यहां प्रोटॉन है और दो न्यूट्रॉन है। मैंने आपसे बोला न्यूट्रॉन के मास को प्रोटॉन के मास के बराबर मानो, two proton and two neutron, और न्यूट्रॉन का मास लगभग प्रोटॉन के मास के बराबर होता है। तो actually mass of alpha particle is approximately equal to four times mass of proton, है ना। तो लगभग इसको आप four into one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G लिख सकते हैं। और जो चार्ज है बच्चे इस पे, जो चार्ज ऑन अल्फा पार्टिकल है वो प्लस टू ई का चार्ज है, प्लस टू ई का चार्ज है, जहां ई की वैल्यू कितनी है one point six into ten power minus nineteen coulomb, ठीक है। सो अल्फा पार्टिकल का मास इतना हो गया, चार्ज इतना हो गया, प्लस टू ई। ये हो गया चार पार्टिकल। कुछ और पार्टिकल्स मैं नेक्स्ट पेज पे लिखूंगा, या चलो यहीं पे लिखता हूं। फिफ्थ जो बीटा पार्टिकल है, अब कुछ पार्टिकल्स जैसे अल्फा आपने नाम सुन रखा है, अल्फा पार्टिकल रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन से मिलता है। रेडियो एक्टिविटी क्या होती है ये हम लोग कभी अलग से करेंगे। वो एक न्यूक्लियर फिनोमेना होता है, मतलब, मतलब न्यूक्लियस अगर अनस्टेबल होता है, किसी भी एटम का न्यूक्लियस अनस्टेबल है, तो न्यूक्लियस के अनस्टेबल होने के कारण कुछ रेज निकलती है या पार्टिकल्स निकलते हैं जिनको अल्फा बीटा और गामा, एक्चुअली पार्टिकल नहीं वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तो एक्चुअली इनको रेडियो एक्टिव रेज बोलते हैं, अल्फा बीटा और गामा रेज। तो अल्फा तो ये रही बेटा, ये अल्फा है, ये न्यूक्लियस के अनस्टेबल होने के कारण निकलती है, ठीक है। इसी से मिलती जुलती एक न्यूक्लियस की अनस्टेबिलिटी के कारण दूसरी रे होती है जिसको आप बोलते हो बीटा पार्टिकल या बीटा रे बोलते हैं ना। तो बीटा रे और कुछ नहीं बल्कि नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स को ही बीटा रे बोलते हैं। सो बीटा रे में मुझे बस ये लिखना है बीटा पार्टिकल या बीटा रे, चलो इसको बीटा पार्टिकल में लिख लेता हूं, ज्यादा बेहतर रहेगा। Beta particle, beta particle, beta particle. So beta particle कुछ भी नहीं बेटा, ये इलेक्ट्रॉन्स ही हैं। बीटा पार्टिकल्स और कुछ नहीं है बल्कि इलेक्ट्रॉन्स है। तो दीज आर इलेक्ट्रॉन्स. तो अगर मैं इस पे मास बोलूं, मास ऑफ बीटा पार्टिकल, तो एक्चुअली जो इलेक्ट्रॉन है उसी का मास, क्योंकि ये एग्जैक्टली इलेक्ट्रॉन ही है। सो 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन के जी, और जो चार्ज होगा वो माइनस ई के बराबर होगा। चार्ज कितना होगा बेटा? माइनस ई के बराबर। अब बच्चों का एक क्वेश्चन आता है, हो सकता है आपके मन में भी आ रहा हो। क्वेश्चन ये होता है कि सर इसको इलेक्ट्रॉन जब बोल ही रहे हैं तो इसको अलग से नाम देने की क्या जरूरत है, बीटा पार्टिकल। तो एक्चुअल में जैसे मैंने अभी आपको बताया कि न्यूक्लियस जब अनस्टेबल होता है तो फिर ये रेज एमिट होती है। अब दोनों में अंतर क्या है, सुनना मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा, है ना। ये रेडियो एक्टिविटी में और डिटेल में कवर करेंगे, लेकिन जब तक वो नहीं टॉपिक पढ़े तब तक आपकी जानकारी में होना चाहिए। क्या है, जो न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं उनको तो हम लोग बोल रहे हैं इलेक्ट्रॉन, लेकिन अगर किसी एटम का न्यूक्लियस अनस्टेबल है तो न्यूक्लियस के अंदर कुछ ऐसे फिनोमेना होते हैं जिससे इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर बनता है। फिर से सुनो, यदि किसी एटम का न्यूक्लियस अनस्टेबल है तो न्यूक्लियस अपने आप को स्टेबल करने के लिए न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर, बाहर नहीं, न्यूक्लियस के अंदर कुछ ऐसे फिनोमेना होते हैं जिनसे इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन होता है, मतलब उस प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन निकलता है। अब इलेक्ट्रॉन की एक खासियत है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर तो नहीं रह सकता। न्यूक्लियस के अंदर अगर कोई इलेक्ट्रॉन बन रहा है तो वो न्यूक्लियस के बाहर निकलेगा, वो न्यूक्लियस से बाहर निकल जाता है अगर उसके अंदर कोई इलेक्ट्रॉन बन रहा है। तो न्यूक्लियस के अंदर बनने वाला इलेक्ट्रॉन जो कि बाहर आता है न्यूक्लियस से, उसको कहते हैं बीटा पार्टिकल। ठीक है, न्यूक्लियस के अंदर बनने वाला इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस की अनस्टेबिलिटी के कारण बना होगा वो न्यूक्लियस के अंदर नहीं रह सकता, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर नहीं रह सकता। इसको हम लोग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल में प्रूव भी करेंगे, आप चिंता ना करो। लेकिन इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर नहीं रह सकता। तो अगर कहीं किसी प्रोसेस में न्यूक्लियस की अनस्टेबिलिटी के कारण न्यूक्लियस के अंदर कोई इलेक्ट्रॉन बनता भी है तो वो न्यूक्लियस से बाहर आ जाता है। उसी बाहर आने वाले इलेक्ट्रॉन को क्या बोलते हैं? बीटा पार्टिकल। क्या बोलते हैं बेटा? बीटा पार्टिकल। ठीक है, तो ये अंतर है। तो आपसे अगर कोई पूछे कि बीटा पार्टिकल और इलेक्ट्रॉन में क्या अंतर है, तो आप बोलोगे बीटा पार्टिकल इलेक्ट्रॉन ही है, बस फर्क यह है वो न्यूक्लियस के अंदर से पैदा हुआ है, अब न्यूक्लियस के अंदर तो रह नहीं सकता तो बाहर आ जाता है, उसी को क्या बोलते हैं? बीटा पार्टिकल। क्या बोलते हैं? बीटा पार्टिकल। ठीक है, चलो, सो बीटा पार्टिकल मेरा वो इलेक्ट्रॉन है जो न्यूक्लियस के अंदर से बनता है, न्यूक्लियस के अंदर से बनता है। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, छठा पार्टिकल देखते हैं। एक टर्म है पॉजिट्रॉन, एक पार्टिकल है पॉजिट्रॉन। क्या है? पॉजिट्रॉन। इसके कलर को चेंज करते हैं, शायद आपको फिर विजिबल हो। Positron, sixth positron, positron, positron is positive electron. ये भी न्यूक्लियस के अंदर से निकलता है, ये भी न्यूक्लियस के अंदर से निकलता है, आने वाला है। चलिए, positron, positron is positive electron. What is it? Positive electron. Positive electron का मतलब है ये भी न्यूक्लियस के अंदर से निकलता है, तो पॉजिट्रॉन बस अभी के लिए पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की सारी प्रॉपर्टी है, बस उसका जो चार्ज है वो रिवर्स हो जाता है, positive electron. So this is positron. मतलब mass of positron is equal to 9.1 into 10 की पावर माइनस थर्टी वन।
kg, right? And charge is plus E, charge is plus E. So this is positron, right? So this is positron. Charge is बेटा plus E. E का मतलब है 1.6 into ten power minus nineteen, ठीक है, ठीक है। तो ये सारे पार्टिकल्स हो गए, जो मेन मेन पार्टिकल्स हैं वो हम लोगों ने कवर कर लिए। याद रखिएगा गामा कोई पार्टिकल नहीं, वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है। ये पहला बेसिक कॉन्सेप्ट है। हमने हेडिंग क्या लिखी? Some basic concept. Some basic concept में पहला मैंने आपको कुछ पार्टिकल्स के बारे में बताया, इन पार्टिकल्स का मास और चार्ज आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं दूसरे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट की, दूसरे बेसिक कॉन्सेप्ट की। दूसरा बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि अगर second concept, second concept is charge to mass ratio, charge to mass ratio, charge to mass ratio, इसको स्पेसिफिक चार्ज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्पेसिफिक चार्ज। और ये और कुछ नहीं बल्कि Q by M कहलाता है। चार्ज टू मास रेशियो, किसी भी पार्टिकल के ऊपर कितना चार्ज है, याद रखना मैग्नीट्यूड की बात हो रही। जब तक साइन लेने को ना बोले तब तक प्लीज आप ध्यान रखिएगा, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड लेना है। चार्ज टू मास रेशियो मतलब पार्टिकल का चार्ज डिवाइडेड बाई मास, ये जो रेशियो है उसको हम लोग बोलते हैं चार्ज टू मास रेशियो, या इसी को बोलते हैं स्पेसिफिक चार्ज। क्या बोलेंगे बेटा? स्पेसिफिक चार्ज। तो कभी भी अगर आपको स्पेसिफिक चार्ज निकालना हो तो Q by M का वैल्यू जो हो जाएगा वो हो जाएगा magnitude of charge, magnitude of charge divided by charge on particle divided by divided by mass of particle, divided by mass of particle, divided by mass of particle, ठीक है। अब आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत इजी है, याद रखिएगा मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज है। एक क्वेश्चन है, अगर मैं आपसे बोलूं arrange, arrange electron, proton, neutron, alpha particle in increasing order of, in increasing order of Q by M, तो आपका आंसर क्या होगा? आप आराम से कर लीजिए। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और अल्फा पार्टिकल को Q by M के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। ध्यान से सुन लीजिए, जब तक बोला ना जाए हमेशा Q का मैग्नीट्यूड ही लेना।
Q का मैग्नीट्यूड ही कंपेयर करना है। चलो चलो एक काम करता हूं, अब मैं लिखता हूं, मैं लिखता हूं Q बाई M। चलिए बेटा इलेक्ट्रॉन के लिए, इलेक्ट्रॉन का चार्ज का magnitude, magnitude so 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb divided by mass of electron is 9.1 into 10 power minus 31। ठीक है, मेरे पास एक वैल्यू है कूलम पर केजी में, ये Q बाई M है इलेक्ट्रॉन का। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। Q by M for proton, proton के लिए बात करते हैं, चार्ज की वैल्यू 1.6 into 10 power minus 19 coulomb divided by mass of proton 1.67 into 10 to the power minus 27 kg। ठीक है, न्यूट्रॉन का Q by M तो सबसे आसान, सबसे आसान जीरो डिवाइडेड बाई न्यूट्रॉन के मास को लगभग प्रोटॉन के मास के बराबर ले लो, 1.67 इंटू 10 की पावर माइनस 27। और Q by M for alpha particle, Q by M for alpha particle ये कितना होगा? अल्फा पार्टिकल पे चार्ज होता है twice of E, so this is 2 into 1.6 into 10 power minus 19 divided by mass होता है 4 टाइम्स मास ऑफ प्रोटॉन। देखो ना 4 टाइम्स, पीछे वाले पेज पे लिखा था बेटा, 4 times mass of proton 1.67 into 10 power minus 27, right. अब आपके पास नंबर्स हैं, चलो इनको अरेंज कर लेते हैं। सबसे कम, सबसे कम ये रहा neutron, so Q by M for neutron सबसे कम। उसके बाद उस, ये देखो सबसे ज्यादा आएगा, इलेक्ट्रॉन का मास नीचे माइनस थर्टी वन है, ऊपर जाएगा तो प्लस में थर्टी वन, मतलब ये सबसे ज्यादा होगा। इन दोनों में बताओ किसका, इन दोनों में यहां नीचे ये वन बाई टू आएगा और ये तो ऐसा रह जाएगा, तो ये वन बाई टू, मतलब अब Q बाई M किसका आएगा, अल्फा का। फिर Q बाई M किसका आएगा, प्रोटॉन का। और सबसे ज्यादा Q बाई M किसका आएगा, इलेक्ट्रॉन का। सो इन चार पार्टिकल्स में ये Q बाई M का इंक्रीजिंग ऑर्डर हो गया। ये रहा। चलो, which of the following pairs have same specific charge, E by M। E का मतलब कभी भी E बाई M आए ना आपसे क्वेश्चन में, अगर कभी भी आपसे E बाई M पूछा गया तो आप उसको Q बाई M ही समझना। आप ये मत सोचना कि इलेक्ट्रॉन का चार्ज पूछ रहा, नहीं, वो बोलने, बोलचाल की भाषा है, बोलचाल की भाषा है कि Q बाई M को हम E बाई M बोलते हैं। ठीक है, देखो सबको मालूम है इलेक्ट्रॉन क्या होता है, प्रोटॉन क्या होता है मालूम है, चार्ज मालूम है, मास मालूम है। इलेक्ट्रॉन क्या होता है, पॉजिट्रॉन क्या होता है मैंने बता दिया है, प्रोटॉन पॉजिट्रॉन बता दिया है, प्रोटॉन और प्रोटॉन तो बता दिया, लेकिन ड्यूट्रॉन क्या है, प्रोटॉन मालूम है ना आपको, प्रोटॉन है आपको क्या, मैं प्रोटॉन को आपको मालूम है हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप्स होते हैं, हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम, है ना। हाइड्रोजन के ये तीन आइसोटोप्स हैं, ये है वन एच वन, ये है वन डी टू और ये है वन टी थ्री, राइट। तो ये तीन आइसोटोप्स हैं बेटा, किसके? हाइड्रोजन के। अगर मैं इस पे प्लस लगा दूं, अगर मैं इसको प्लस लगा दूं मतलब ये H प्लस, तो इसी को प्रोटॉन भी कह सकते हो। आप बोलोगे कैसे? क्या H प्लस प्रोटॉन है कि नहीं है? क्या H प्लस प्रोटॉन है? बिल्कुल है। देखो हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन था, एक प्रोटॉन था, न्यूट्रॉन नहीं है। एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है। और अगर मैं इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दूं, प्लस का मतलब इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दिया तो एक प्रोटॉन बचा, तो ये तो प्रोटॉन हो गया। सिमिलरली अगर मैं इस डी से एक इलेक्ट्रॉन गायब कर दूं तो इसको बोलेंगे ड्यूट्रॉन। क्या बोल देंगे? ड्यूट्रॉन, ठीक है। तो ये डी प्लस है ड्यूट्रॉन, ये जो डी प्लस, ये ड्यूट्रॉन है ना, वो डी प्लस है। तो ये होता है वन डी टू। हम्म, ड्यूट्रॉन का चार्ज बताओ, इस पे चार्ज बताएंगे ड्यूट्रॉन का चार्ज है कितना? प्लस ई के बराबर, एक चार्ज है बेटा प्लस ई के बराबर। अच्छा इसका मास बता दो, मास ऑफ ड्यूट्रॉन, मास कितना हो जाएगा? So mass of deuteron is approximately twice mass of proton, लगभग इतना ही आएगा बेटा। चलो Q by M for alpha particle, alpha particle पे चार्ज कितना है? टू ई। अल्फा का मास कितना होता है? Four times mass of proton, so this is E upon twice of M P. Okay very good. क्या Q by M for deuteron, deuteron का मतलब है डी पॉजिटिव, इसकी वैल्यू भी इसके बराबर आती कि नहीं आती चेक करते हैं। Q by M for D plus, charge कितना होता है? E के बराबर होता है, चार्ज E के बराबर, और जो मास है वो कितना है? ट्वाइस ऑफ एमपी के बराबर। ये देखिए ना, ट्वाइस ऑफ एमपी के बराबर, तो ये E अपॉन टू एमपी है, ये E अपॉन टू एमपी है, तो अल्फा और ड्यूट्रॉन का स्पेसिफिक चार्ज सेम तो आएगा। सो सही आंसर है बी और ई, बी और ई सही आंसर है बी और ई, राइट। कोई दिक्कत बेटा? सिंपल क्वेश्चन लेकिन इंपॉर्टेंट है, सिंपल क्वेश्चन लेकिन इंपॉर्टेंट है, खासकर एनएसईजेएस वालों, जो भी एनएसईजेएस देना चाहते हैं, जूनियर साइंस ओलंपियाड, खूब क्वेश्चन इस तरह के पूछे जाते हैं, इजी है। और अगर कोई मेडिकल की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आईआईटी के लिए और आईसीएचओ के लिए बहुत बेसिक क्वेश्चन हो जाता है, लेकिन हाँ बेसिक्स स्ट्रांग होने चाहिए, ऐसा नहीं है कि हम लोग बेसिक्स के बिना ही ऊपर चढ़ जाएंगे, ठीक है। चलो तो ये मैंने दूसरा कॉन्सेप्ट बताया। पहला इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या बताया था? फंडामेंटल पार्टिकल का। दूसरा क्या बता दिया कि चार्ज टू मास रेशियो या स्पेसिफिक चार्ज किसको बोलते हैं। चलिए तीसरे कॉन्सेप्ट पे आते हैं, पीछे वाले पेज पे। तीसरा कॉन्सेप्ट है बेटा थर्ड, Third is, third important concept is, अब ये बहुत सिंपल है, आप सभी को मालूम होगा, अगर प्लीज ध्यान से सुनिएगा, अगर दो चार्ज पार्टिकल Q1 और Q2, Q1 और Q2 R distance से सेपरेटेड हैं, अगर दो चार्ज पार्टिकल्स Q1 और Q2 R distance से सेपरेटेड हैं, तो इनके बीच आइदर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा या फोर्स ऑफ रिपल्शन, जिसको आप कूलम्बिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन बोलते हो, या उसी को इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी बोलते हो, जिसकी वैल्यू कितनी होगी, क्योंकि ये बहुत जरूरत पड़ेगी तो लिख लेते हैं। ये जो फोर्स का मैग्नीट्यूड होगा that will be equal to air या वैक्यूम में इसकी वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square. Physics में भी बहुत डिटेल में पढ़ोगे। ये वाला जो पूरा टर्म है ये एप्सिलॉन नॉट को बोलते हैं परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, लेकिन हमें अभी इस डिटेल में नहीं जाना, हम तो one upon four pi epsilon naught को कांस्टेंट मानेंगे। फिर भी मैं यहां पे लिख देता हूं epsilon naught, epsilon naught is called permittivity of free space. ये कांस्टेंट होता है, अभी तो बस इतना समझो कि ये constant, permittivity of free space, free space, right. और क्या है कि बेटा one upon four pi epsilon naught, इसको हम लोग अब आगे से कांस्टेंट के से डिनोट करेंगे। किससे डिनोट करेंगे बेटा? के से। तो ये जो एफ हो जाएगा वो एफ मेरा हो जाएगा K Q one Q two upon R square, right. तो ये वाला फॉर्मूला याद रखेंगे, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड है, याद रखना। अब इसमें अगर आप फिजिक्स में जाओगे तो फिर डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी आता है, अगर किसी मीडियम में आप इसको रख दो, पर उसमें हम लोग नहीं जा रहे, उसकी जरूरत नहीं है अभी यहाँ पे chemistry में, ठीक है। एक बात और बेटा, ये जो के की वैल्यू होती है एसआई यूनिट्स में, इसकी वैल्यू नाइन इंटू टेन की power nine newton metre square upon coulomb square, newton metre square upon coulomb square, ठीक है। Sorry, newton metre, metre multiply है यार, मीटर मल्टीप्लाई है, newton metre square upon coulomb square, ठीक है बेटा। ये एसआई यूनिट में इसकी वैल्यू आप याद रखिएगा। अगर दो चार्जेस Q1 Q2 R distance से सेपरेटेड हैं तो उनके बीच एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन होगा, जिसका मैग्नीट्यूड K Q1 Q2 upon R square होगा। अब ये नहीं बताने की जरूरत है शायद कि कब अट्रैक्शन होगा कब रिपल्शन, दोनों सेम चार्जेस हैं तो रिपल्शन, दोनों अनलाइक चार्जेस हैं तो अट्रैक्शन। लेकिन अब आगे जो मैं बात बताने जा रहा हूं वो उसकी बहुत जरूरत पड़ेगी बोर्स थ्योरी में। जब ये फोर्स के नेचर की बात करते हैं, ये फिजिक्स में भी आप पढ़ोगे, ये कंजर्वेटिव फोर्स है। कैसा फोर्स है बेटा? Conservative force. Conservative, non conservative forces, ये दो कैटेगरी होती हैं, फिजिक्स में आप पढ़ोगे। एक ये जो कूलम्बिक फोर्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, ये कंजर्वेटिव फोर्स है। फ्रिक्शनल फोर्स नॉन कंजर्वेटिव है। हर कंजर्वेटिव फोर्स से एसोसिएटेड, सुन लो फिर से ध्यान से, हर कंजर्वेटिव फोर्स से एसोसिएटेड एक पोटेंशियल एनर्जी होती है।
हर कंजर्वेटिव फोर्स से एसोसिएटेड एक पोटेंशियल एनर्जी होती है। क्या ग्रेविटेशनल फोर्स कंजर्वेटिव फोर्स है? बिल्कुल है। और उससे एसोसिएटेड जो पोटेंशियल एनर्जी होती है, जिसको आप बार बार यूज करते हो एमजीएच, वो एक्चुअली ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती है। क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी एक कंजर्वेटिव फोर्स है, तो यहां इस फोर्स से भी एसोसिएटेड एक पोटेंशियल एनर्जी होती है, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी। क्या बोलते हैं बेटा? Electrostatic potential energy. So electrostatic, electrostatic potential energy, electrostatic potential energy, अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी की, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी अगर इन सिस्टम की बात करें तो ये हो जाएगा K Q1 Q2 upon R. So electrostatic potential energy is K Q1 Q2 upon R, R square नहीं बल्कि आर होगा, ठीक है, K Q1 Q2 upon R। अब ध्यान से सुनना, अगर अनलाइक चार्जेस हैं, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर अनलाइक चार्जेस हैं, अनलाइक का मतलब एक प्लस है दूसरा माइनस है, या एक माइनस है दूसरा प्लस है, अगर सेम चार्जेस नहीं है, अगर अनलाइक चार्जेस हैं तो एक प्लस एक माइनस रखोगे तो ये पोटेंशियल एनर्जी आएगी नेगेटिव। अगर एक प्लस एक माइनस है तो ये पोटेंशियल एनर्जी आएगी नेगेटिव। अच्छा, एक प्लस है एक माइनस है तो उनके बीच नेचर ऑफ अट्रैक्शन कैसा होगा, नेचर ऑफ फोर्स कैसा होगा, अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव होगा। अगर एक प्लस और एक माइनस है तो कैसा फोर्स होगा, अट्रैक्शन होगा, अट्रैक्शन होगा, ठीक है। और पोटेंशियल एनर्जी आएगी नेगेटिव, एक प्लस है एक माइनस। इसका मतलब है कि अगर पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव है, नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी क्या इंप्लाई करती है, अट्रैक्शन। क्या इंडिकेट करती है बेटा, अट्रैक्शन। नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी हमको क्या सिग्निफाई करती है कि पार्टिकल्स के बीच में क्या है, अट्रैक्शन है, पार्टिकल्स के बीच में अट्रैक्शन है। लेकिन अगर सेम चार्जेस हो, माइनस माइनस या प्लस प्लस, या माइनस माइनस हो जाए या प्लस प्लस हो जाए, तो फिर इन दोनों की वैल्यू मिला के आपको पॉजिटिव मिलेगी। तो अगर पोटेंशियल एनर्जी आपको पॉजिटिव मिलती है तो positive potential energy signifies repulsion. Now this is the most important concept जो कि आप एक्चुअली इनऑर्गेनिक में भी खूब यूज करते हैं, बहुत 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 यूज करते हैं इनऑर्गेनिक में। प्लीज इसको ध्यान रखिएगा बेटा कि अगर किसी सिस्टम में पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव है तो दैट इंप्लाइज अट्रैक्शन, और अगर पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव है so that means repulsion. That means what, repulsion, that means repulsion, ठीक है। चलो नेक्स्ट पेज पे चलेंगे और नेक्स्ट पेज पे तीसरा, ये तीसरा था, चौथा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट हमें पढ़ना है, फोर्थ बेसिक कॉन्सेप्ट। चलिए नेक्स्ट पेज पे ओके, इस पे तो क्वेश्चन है। Fourth basic concept, fourth basic concept है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं बिना किसी प्रूफ में गए हुए, क्योंकि इस लेवल पे हम लोग ये प्रूफ नहीं कर सकते। एक्चुअली ये प्रूफ करेंगे जो आपके फिजिक्स के इंस्ट्रक्टर होंगे वो, और वो भी जब आप इलेक्ट्रोस्टैट्स चैप्टर पढ़ोगे फिजिक्स में तब, जब आप फिजिक्स में इलेक्ट्रोस्टैट्स पढ़ोगे तब। अगर किसी को लगता है कि नहीं हमें तो प्रूफ देखना ही, तो आप एच सी वर्मा का सेकंड पार्ट देख सकते हो, एच सी वी सेकंड पार्ट देख सकते हो, क्योंकि मैं सिर्फ रिजल्ट लिखने जा रहा हूं, मुझे सिर्फ रिजल्ट की जरूरत पड़ेगी, आगे प्रूफ की जरूरत नहीं है। क्या मैं लिखने जा रहा हूं सुनो। If a charged particle, now this is important, if a charged particle, if a charged particle, if a charged particle, if a charged particle जिस पे चार्ज Q है, if a charged particle Q is accelerated, is accelerated by a potential difference, by a potential difference of V volts, by a potential difference of V volts, voltage है बेटा ये, है ना, V volts, then, then the kinetic energy, kinetic energy, then the kinetic energy, kinetic energy developed in the particle, developed in the particle, developed in the particle, in the particle is equal to, is kinetic energy is equal to Q multiplied by V। यहां V voltage है बेटा, V voltage है, V velocity नहीं है, वोल्टेज है। वोल्टेज का मतलब किस पोटेंशियल से एक्सेलरेट किया। थोड़ा बेसिक आइडिया मैं आपको दे देता हूं, जब तक आप फिजिक्स में इस चीज को नहीं पढ़ते हो, थोड़ा सा एकदम बेसिक, एकदम बेसिक, ठीक है। बेसिक आइडिया बेटा ये है कि मान लीजिए सपोज आपके पास दो प्लेट्स हैं, है ना, एक पे आपने पॉजिटिव लगा रखा है और एक पे नेगेटिव, एक पे पॉजिटिव चार्ज है, एक पे नेगेटिव चार्ज। अगर आप दो चार्ज प्लेट्स को एक डिस्टेंस से सेपरेट कर दो तो इनके बीच एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, इनके बीच एक इलेक्ट्रिक फील्ड होती है। दो प्लेट्स जो चार्ज प्लेट्स हैं, अपोजिट चार्ज, एक प्लस है एक माइनस है, तो इनके बीच एक इलेक्ट्रिक फील्ड है बेटा। जब भी दो चार्ज पार्टिकल, दो चार्ज प्लेट्स या दो कंडक्टर्स जो अपोजिट चार्जेस के हैं उनको आप थोड़ा सेपरेट करके रख दो, अगर उनके बीच सेपरेशन है तो उस कंडक्टर के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होता है, मतलब वोल्टेज डेवलप होता है। इसको आप ऐसे समझ सकते हो, जैसे मैं इसको लेट से ऐसे अगर कहीं पे सपोज ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, तो मैंने क्या किया, एक प्लेट को पॉजिटिव चार्ज दे दिया है, इसको नेगेटिव चार्ज दे दिया है लेट से, है ना। और सपोज मान लो इन दो प्लेट्स के बीच में एक पोटेंशियल अप्लाई कर दिया है, तो इन दोनों प्लेट्स के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस है, पोटेंशियल डिफरेंस है। मान लो ये 10 वोल्ट का है, सपोज ये 10 वोल्ट का है, तो इन दोनों प्लेट्स के बीच में कितना वोल्टेज का पोटेंशियल डिफरेंस है, 10 वोल्ट्स का, 10 वोल्ट्स का, है ना। अब अगर इन दो प्लेट्स के बीच में, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर इन दो प्लेट्स के बीच में मैं यहां पे सपोज एक, लेट से मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज, क्यू चार्ज, एक चार्ज पार्टिकल है, इस चार्ज पार्टिकल को इस इलेक्ट्रिक फील्ड में रखता हूं। यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड है बेटा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। इस इलेक्ट्रिक फील्ड में रखता हूं, मतलब इन दो प्लेट्स के बीच में रखता हूं, तो इस चार्ज पार्टिकल पे एक फोर्स लगने लगेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फोर्स लगेगा। फोर्स लगने के कारण ये चार्ज पार्टिकल मूव करने लगेगा। चार्ज पार्टिकल जब मूव करेगा तो ये कुछ वेलोसिटी एक्वायर करेगा और जैसे जैसे ये वेलोसिटी एक्वायर करता जाएगा तो इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी। जब ये चार्ज पार्टिकल, जब ये चार्ज पार्टिकल मूव करते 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 इस प्लेट तक पहुंचेगा, इनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस 10 वोल्ट का था, तो इस चार्ज पार्टिकल की जो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी वो Q into ten volts हो जाएगी। Q एक्चुअली चार्ज रखोगे तो 10 वोल्ट से मल्टीप्लाई करोगे तो जो भी चार्ज की मैग्नीट्यूड होगा उसको कूलम से, कूलम वोल्ट एक्चुअली जूल होता है, तो जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो काइनेटिक एनर्जी जूल में आएगी, अगर चार्ज कूलम में है तो, चार्ज कूलम में है तो, ठीक है। ये अभी बस इतना समझो आप कि अगर V पोटेंशियल से एक्सेलरेट करेंगे चार्ज पार्टिकल Q को तो उसके अंदर एक काइनेटिक एनर्जी डेवलप होगी जिसकी वैल्यू होगी Q into V, जिसकी वैल्यू होगी Q into V। For example, एक एग्जाम्पल मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। जैसे अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, find find kinetic energy of an electron, of an electron accelerated by, accelerated by one volt. अगर आप एक इलेक्ट्रॉन को वन वोल्ट से एक्सेलरेट करोगे तो उसके अंदर कितनी काइनेटिक एनर्जी डेवलप होगी, ये आपको पता करना है। याद रखना बच्चे, यहां Q मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज होना चाहिए, क्योंकि साइन के साथ नहीं लेना। अगर नेगेटिव साइन है, काइनेटिक एनर्जी कभी नेगेटिव नहीं हो सकती, ये आपको मालूम है। Kinetic energy can never be negative, ये आपको बहुत अच्छे से मालूम है। तो काइनेटिक एनर्जी हमेशा पॉजिटिव रखनी है, तो इस कारण से हमेशा चार्ज का मैग्नीट्यूड लेना है। आप क्या करोगे, kinetic energy of electron is equal to charge का magnitude multiplied by voltage. So charge is 1.6 into ten की power minus nineteen coulomb, coulomb. Voltage is 1 volt, 1 volt, ठीक है। तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो एक्चुअली ये वैल्यू आएगी 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल। कितनी आएगी बेटा? जूल। कितनी आएगी बच्चे? जूल। 1.6 इंटू टेन पावर माइनस नाइनटीन जूल आएगी। ये एसआई यूनिट्स है। लेकिन अब देखना ध्यान से, अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन को एक वोल्ट से एक्सेलरेट करता हूं, अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन को एक वोल्ट से एक्सेलरेट करता हूं तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना है? ई। और अगर मैं उसको वन वोल्ट से एक्सेलरेट करता हूं तो उसकी काइनेटिक एनर्जी हो गई one eV, one eV electron volt. आप अब आगे से ध्यान रख लो, इस पूरे चैप्टर में electron volt as a unit of energy बहुत यूज होता है।
Electron volt as a unit of energy बहुत यूज होता है। और रिलेशन क्या है? रिलेशन है देखो बेटा, वन ईवी की वैल्यू कितने जूल है? इतने जूल है। So this is the relation, one electron volt is equal to one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल। कितना? One EV is equal to one point six into ten power minus nineteen joule. ये आपका क्या हो गया, एक तरह से दोनों में रिलेशन हो गया। अब आपको समझ, ये रिलेशन हो सकता है बहुत बच्चों ने पढ़ रखा हो, लेकिन अब आपको इसकी हिस्ट्री समझ में आई कि ये वन ईवी आया कहां से है। ये वन ईवी एक्चुअली है क्या? जब आप किसी एक इलेक्ट्रॉन को वन वोल्ट से एक्सेलरेट करते हो तो उसके अंदर जो काइनेटिक एनर्जी डेवलप होती है वो वन ईवी होती है, जिसको जूल में कन्वर्ट करने पे इतनी आती है। ठीक है, प्लीज इस चीज को याद रखिएगा, this is very very important, बहुत यूज होगा इस पूरे चैप्टर में। One EV is equal to one point six into ten power minus nineteen coulomb. Please बेटा इसको याद रखना है आपको, ठीक है, इसको लिखो। अगले पेज पे मैं आपको इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देता हूं। ईवी एनर्जी की यूनिट है और इसका जन्म कैसे हुआ, अब आपको यह भी स्पष्ट हो गया होगा कैसे इसका जन्म हुआ। एक्चुअली ईवी इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी है, यदि आप उसको वन वोल्ट से एक्सेलरेट करते हो तो, यदि आप किसी इलेक्ट्रॉन को वन वोल्ट से एक्सेलरेट करोगे तो उसके अंदर जो काइनेटिक एनर्जी होगी that is one EV, right. कि सर क्या ये काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट रहेगी इस पूरे दौरान? नहीं बेटा नहीं। मैंने बोला अगर ये पार्टिकल यहां पे रेस्ट पे है, रेस्ट पे है, अब ये इधर मूव करना शुरू करेगा, सीधा मूव करेगा, इधर बहुत सारा बना हुआ तो मैं इसको ऐसे दिखा दूं। जब वो यहां पहुंचेगा बेटा रोनित, जब यहां पहुंचेगा, इस प्लेट के पास जस्ट पहुंचने वाला होगा, इस प्लेट के पास जस्ट पहुंचने वाला होगा, तो उसके अंदर इतनी काइनेटिक एनर्जी डेवलप हुई होगी। ये लगातार वेरी करेगी, इस प्लेट के पास पहुंचने पर इतना वोल्टेज होगा। ठीक है, एक्चुअली दो प्लेट्स है ना, तो दो प्लेट्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, एक्चुअली वो एक प्लेट से दूसरे प्लेट तक जाने में जो काइनेटिक एनर्जी डेवलप होगी वो कांस्टेंट नहीं होगा बेटा, वो धीरे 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 इंक्रीज करेगा। ठीक है, दूसरी प्लेट तक पहुंचते पहुंचते इतना हो जाएगा। लेकिन लैंग्वेज ऐसी रहेगी, लैंग्वेज आपको क्वेश्चंस में ऐसी मिलती है कि वन वोल्ट से या वी वोल्ट से एक्सेलरेट करते हैं तो कितनी काइनेटिक एनर्जी डेवलप होगी। कहने का मतलब है कि जब पूरा पोटेंशियल यहां तक पहुंचते पहुंचते उसको टेन वोल्ट का पोटेंशियल मिल चुका, यहां तक पहुंचते पहुंचते उसको टेन वोल्ट का पोटेंशियल मिल चुका है। अब वो टेन वोल्ट के पोटेंशियल मिलने पे कितनी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी? Q into V, Q into V. चलिए एक बढ़िया सा क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट पेज पे लेते हैं। क्वेश्चन का आंसर मुझे आपसे चाहिए, हर हालत में आप टाइप करके दोगे तब तो पढ़ाने का फायदा है और आपके पढ़ने का फायदा है। ठीक है, चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। हाँ, यहाँ पे एक क्वेश्चन लेते हैं। चलिए क्वेश्चन बेटा ये है, A proton, a proton and an, an alpha particle, a proton and an alpha particle are accelerated, are accelerated by same potential, by same potential, by same potential in different experiments, in different experiments, in different experiments, अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स में सेम पोटेंशियल से एक्सेलरेट करते हैं। तो एक एक्सपेरिमेंट में अल्फा पार्टिकल को एक्सेलरेट करते हैं, एक एक्सपेरिमेंट में प्रोटॉन को एक्सेलरेट करते हैं। वोल्टेज दोनों ही एक्सपेरिमेंट में सेम रखें। Find, find the ratio of first kinetic energy of proton to kinetic energy of alpha particle. Okay, so this is the first question. And second question is speed of proton, speed of proton to speed of alpha particle, speed of alpha particle. ठीक है, चल ट्राई करो। पहले क्वेश्चन का आंसर तो फटाक से आएगा, जल्दी से टाइप करके दो। एक अल्फा पार्टिकल, एक प्रोटॉन और एक अल्फा पार्टिकल को सेम पोटेंशियल से एक्सेलरेट किया। पहला क्वेश्चन है कि kinetic energy of proton to kinetic energy of alpha particle का रेशियो बता दो। दूसरा है speed of proton to speed of alpha particle का रेशियो बता दो। Kinetic energy of alpha particle की अगर मैं बात करूं, पहले बताओ kinetic energy of proton same potential से एक्सेलरेट किया गया, तो kinetic energy of proton, proton ये हो जाएगा Q into V। Q charge कितना होता है प्रोटॉन पे, E के बराबर होता है, और वोल्टेज मान लीजिए V है। ठीक है, kinetic energy of alpha particle, alpha particle की kinetic energy Q into V, charge कितना होता है अल्फा पार्टिकल पे, टू ई के बराबर होता है, टू ई, और वोल्टेज सेम है तो वोल्टेज सेम दोनों जगह V volts है बेटा। अब रेशियो लोगे तो बच्चे ये तो वन बाई टू आएगा, ये रेशियो तो क्या हो गया बेटा, वन बाई टू आ गया। बहुत बढ़िया, पहले क्वेश्चन का आंसर तो सभी ने सही दिया। दूसरे क्वेश्चन में मैंने बोला स्पीड का रेशियो बताओ। अब काइनेटिक एनर्जी ऑफ प्रोटॉन हो जाएगा half mass of proton into speed of proton का स्क्वायर। अरे हाँ या ना, ये तो आप मुझसे बेहतर जानते हो, हम तो chemistry वाले हैं, ये तो आप रोज करते हो फिजिक्स में। Half mass of proton into velocity of proton का square is kinetic energy of proton, ठीक है, divided by half mass of alpha particle. अभी बताया चैप्टर के शुरुआत में, mass of alpha particle is four times mass of proton, four times mass of proton, four times mass of proton. So four times mass of proton into V alpha का स्क्वायर, और ये रेशियो आपने बताया था one is to two, one by two, one by two, mass of proton, mass of proton गया, ये उधर जाएगा, सो यहां से आ जाएगा V P square upon V alpha का square is equal to four को उधर ले जाओ, फोर बाई टू टू आ जाएगा। So V P upon V alpha will be root two is to one. So the answer is root two is to one. This is the answer to second part. This is the answer to first part. First part. समझ में आया बेटा? समझ में आया ना? बस सिंपल सा क्वेश्चन था, थोड़ा सा आपको यहाँ पे रेशियो लेते वक्त ध्यान से काम लेना था। इस चैप्टर में पूरा क्या होगा, chemistry वाली फील आपको, मतलब chemistry वाले मोड से हटना पड़ेगा, क्योंकि एग्जैक्टली chemistry यहाँ पे नहीं है। आपको थोड़ा सा फिजिक्स वाले, जैसे जो लोग फिजिक्स पढ़ते हैं वो कहते हैं फिजिक्स प्योर साइंस है, तो थोड़ा सा प्योर साइंस की तरफ अब आपका झुकाव होना पड़ेगा इस चैप्टर को पढ़ते समय। थोड़ी सी मैथ्स होगी यहाँ पे, थोड़ी सी मैथ्स आएगी और chemistry के एलिमेंट्स कम ही मिलेंगे आपको। टीचर जरूर chemistry का है, बाकी एलिमेंट्स chemistry के आपको कम मिलेंगे, ठीक है। सच में बताऊं तो chemistry में अगर फिजिकल chemistry की बात की जाए तो उसमें अपन पढ़ते हैं Atomic Structure, ठीक है, फिजिकल chemistry में पढ़ते हैं, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स पूरी पढ़ते हैं, थर्मोडायनेमिक्स चाहे फर्स्ट लॉ हो, सेकंड लॉ हो, थर्ड लॉ हो, थर्मोडायनेमिक्स पूरी पढ़ते हैं। Gaseous state, ideal gases, real gases, तो गैसियस स्टेट हो गया, थर्मोडायनेमिक्स हो गया, Atomic Structure हो गया, ये वो चैप्टर्स हैं जो कि फिजिक्स वाले कहते हैं कि ये तो हमारा है, मतलब ये फिजिक्स में भी है, chemistry में भी है। तो जो फिजिक्स के टीचर्स हैं या जो फिजिक्स पढ़ाने वाले लोग हैं वो कहते हैं कि chemistry वालों से ये शिकायत रहती है कि तुमने ये चैप्टर्स हम लोगों से चुरा के अपना भी पढ़ाने लगे। Chemistry वाले कहते हैं कि हमारे पास पढ़ाने को कुछ है ही नहीं, तो कम से कम तीन चैप्टर तो ये मिल गए <laughs> पढ़ाने को, पढ़ाने को थोड़े से, है ना। तो गैसियस स्टेट हो गया, आपको एचसीवी में मिल जाएगा काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, इरोडोव में भी गैसेस के प्रॉब्लम्स मिल जाएंगी, इरोडोव में भी मिल जाएंगी और आप सॉल्व कर सकते हो गैसेस। थर्मोडायनेमिक्स इरोडोव में भी प्रॉब्लम मिलती है, थर्मोडायनेमिक्स हम लोग भी करते हैं, इरोडोव में भी प्रॉब्लम मिलती है। Atomic Structure ऑब्वियसली ये फिजिक्स का तो मेन, मॉडर्न फिजिक्स का तो चैप्टर ही है और हम लोग chemistry में भी करते हैं, ठीक है। चलो बेटा आगे चलते हैं। अभी ये सारे इंपॉर्टेंट बेसिक कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको बता दिए, मैंने आपको चार बताए। पहला बेसिक कॉन्सेप्ट क्या बताया बेटा, मैंने पार्टिकल्स के बारे में बताया। दूसरा बेसिक कॉन्सेप्ट क्या बताया, चार्ज टू मास रेशियो, जिसको स्पेसिफिक चार्ज बोलते हैं। तीसरा कॉन्सेप्ट मैंने बताया कूलम्बिक फोर्स के बारे में और पोटेंशियल एनर्जी के बारे में। और चौथा मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कि यदि किसी चार्ज पार्टिकल को we potential से एक्सेलरेट करोगे तो उसके अंदर एक काइनेटिक एनर्जी डेवलप होती है जिसकी वैल्यू Q इंटू वी होती है। ये चार बेसिक कॉन्सेप्ट अपने ध्यान में रखते हुए अब हम लोग मेन चैप्टर पे आगे बढ़ते हैं। हालांकि बहुत सारा सब कुछ हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर लिया है अभी तक, ठीक है, काफी कुछ कवर कर लिया है, लेकिन अब स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे तो अब एकदम शुरुआत में बेटा हिस्टोरिकल पोर्शन है, थोड़ा सा आपको मजा आएगा।
बाकी हो सकता है कुछ बच्चों को बोरिंग भी लगे अगर आप पहले पढ़ चुके हो तो। सो नेक्स्ट एक्चुअली टॉपिक है Cathode Rays का, डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कैसे हुई, तो Cathode Ray एक्सपेरिमेंट से हुई। तो Cathode Ray एक्सपेरिमेंट के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने सब लिख रखे हैं, एक्चुअली उसमें ज्यादा कुछ समझाने को नहीं है, जहां बताने की जरूरत पड़ेगी तो मैं आपको बताऊंगा। तो this is discovery of electron, discovery of electron and this is cathode ray experiment, है ना, Cathode Ray एक्सपेरिमेंट था ये, cathode ray experiment, cathode ray experiment. मैं बेसिक आउटलाइन आपको बता देता हूं एग्जैक्टली क्या हुआ था इस एक्सपेरिमेंट में। हुआ क्या बेटा कि ऐसा नहीं है, ये 1897-98 की बात है, 1897 और 98 की बात है। जे जे थॉम्सन, सर जे जे थॉम्सन एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। एक्चुअली ये सारा सब कुछ लिखा हुआ है, आप बाद में पढ़ लीजिएगा, मैं इसको बहुत डिटेल में तो नहीं पढ़ने जा रहा हूँ, ये सब इजीली थ्योरेटिकल पॉइंट्स हैं, आपको समझ में आ जाएगा। मैं बेसिक पॉइंट्स आपको समझा रहा हूँ कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। 1897 1898 में सर जे जे थॉम्सन ने एक्चुअली Cathode Ray एक्सपेरिमेंट के माध्यम से इस एक्सपेरिमेंट के जरिए इलेक्ट्रॉन को खोजा था, इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई थी, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि ये 1897 1898 में एकदम से ही सडनली ये एक्सपेरिमेंट स्ट्राइक किया, ये काफी सालों से, मैं बताऊं एग्जैक्टली तो 1860 के आसपास, 1860 के आसपास, 1860 से ये एक्सपेरिमेंट शुरू हो गए थे। एग्जैक्टली क्या था एक्सपेरिमेंट में, एक्चुअली पढ़ा जा रहा था कि गैसेस अंडर लो प्रेशर कैसे इलेक्ट्रिसिटी डिस्चार्ज करती है, मतलब कैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करती हैं। यदि हम गैसेस को लो प्रेशर पे रखते हैं, चाहे एयर हो चाहे गैसेस, तो इलेक्ट्रिसिटी कैसे कंडक्ट करती हैं, दैट वाज बीइंग स्टडीड। पढ़ने का मकसद इलेक्ट्रॉन डिस्कवरी नहीं था इस एक्सपेरिमेंट का, मतलब मकसद, पर्पस ऑफ द एक्सपेरिमेंट ये कतई नहीं था कि इलेक्ट्रॉन को खोजना है, इलेक्ट्रॉन तो बाई एक्सीडेंट खोज में आ गया। Actually purpose of the experiment था कि लो प्रेशर में गैसेस कैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करती हैं, गैसेस कैसे लो प्रेशर में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करती हैं। तो एग्जैक्टली ये सेटअप है। हुआ क्या बेटा, ये एक आप बोल सकते हो एक ग्लास ट्यूब है, ये एक ग्लास ट्यूब है, ग्लास ट्यूब है, इसको वैक्यूम पंप से कनेक्ट कर रखा है। वैक्यूम पंप क्या करेगा, इसके अंदर की जो भी गैस है या एयर है उसको बाहर खींचेगा, ताकि अंदर वाली जो एयर या गैस है उसका प्रेशर आप कम कर सको। जब वैक्यूम पंप एयर को बाहर खींचेगा तो अंदर जो एयर है उसका प्रेशर ड्रॉप करेगा, क्योंकि अंदर प्रेशर की वैल्यू कम होगी, है ना, मोल्स कम हो रहे हैं बेटा, तो अंदर प्रेशर की वैल्यू कम होती है, ठीक है। और साथ साथ आप क्या करते हैं, ये आप दो मेटल प्लेट्स हैं, दो मेटल प्लेट्स जिनको आपने एक एक्सटर्नल वोल्टेज से कनेक्ट कर रखा है। ये देखो एक्सटर्नल वोल्टेज है, this is very high voltage, approximately greater than 10,000 volts. तो होता क्या था सुनिए, जब यहां पे एयर का प्रेशर या गैस का प्रेशर बहुत कम होता था। तो एक क्वेश्चन आता है कि सर कितना कम होता है, तो लगभग 10 की पावर माइनस थ्री माइनस फोर एटीएम के आसपास जब प्रेशर होता है, जब यहां पे जो भी गैस है उस गैस का जो प्रेशर है मतलब ऑलमोस्ट बहुत कम है, लगभग 10 पावर माइनस थ्री टू 10 की पावर माइनस फोर एटीएम के आसपास, जब इतना कम प्रेशर होता है और जब ये वाला वोल्टेज ग्रेटर देन 10,000 वोल्ट, 10,000 वोल्ट से जब ज्यादा होता है तो आप देखते हैं कि ये ग्रीनिश ग्लो एनोड की तरफ दिखाई देता है, ग्रीनिश ग्लो दिखाई देता था। तो एक्चुअली वहां पे कुछ फ्लोरेसेंट मटेरियल कोटिंग करी गई, ताकि फ्लोरेसेंट कोटिंग का मतलब है एक्चुअली जो Cathode Ray होती हैं वो हमें दिखती नहीं है, तो लेकिन जब वो फ्लोरेसेंट मटेरियल को स्ट्राइक करती हैं तो ब्राइट स्पॉट्स क्रिएट करती हैं। तो ब्राइट स्पॉट दिखने का मतलब है कि वहां Cathode Ray ने स्ट्राइक किया, तो वहां से हमें पता चलता है कि स्ट्राइक कर रही हैं Cathode Ray. तो कंडीशंस क्या है फिर से सुन लो, क्योंकि कंडीशंस पे हो सकता है कभी-कभी कोई आपको पूछ ले। हालांकि ये एनएसईजीएस के लिए तो मैं बोल सकता हूं कि ठीक-ठाक रेलेवेंस रखता है, लेकिन हायर ओलंपियाड्स के लिए, JEE Main के लिए, एडवांस के लिए बहुत ज्यादा रेलेवेंस नहीं रखता। एक पॉइंट जरूर रेलेवेंस रखेगा, वो मैं आगे बताऊंगा आपको। जब गैस का प्रेशर अंदर बहुत कम हो गया और जब वोल्टेज बहुत ज्यादा कर दिया जाता है तो फिर आपको cathode से रेज एमिट होती हुई दिखती है। एक्चुअली हमें दिखती नहीं, लेकिन हाँ यहां पे स्ट्राइक करती हैं, cathode से रेज एमिट होती हैं, स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स एमिट होता है, तो इसको बोलते हैं Cathode Ray. क्योंकि ये cathode से आती हुई दिखती है इसलिए इनको बोलते हैं Cathode Ray. देखो इधर से आती हुई दिख रही, इधर से, तो ये cathode है, जो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ उसको cathode बोलते हैं। तो cathode से आती हुई दिख रही, तो इन रेज का नाम रखा गया Cathode Ray. क्या नाम रखा गया? Cathode Ray, Cathode Ray, ठीक है। पता चल गया कि कुछ ना कुछ वहां से एमिट हो रहा है, cathode सरफेस से कुछ ना कुछ एमिट हो रहा है। जब एक बार ये पता चल गया तब फिर ये जो पार्टिकल्स एमिट होते हैं इनका नेचर क्या होगा, मतलब ये पॉजिटिवली चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज, इनमें और क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, इनको पता करने के लिए कुछ सब्सिडियरी एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। सब्सिडियरी का मतलब है सपोर्टिव एक्सपेरिमेंट। ये तो मेन एक्सपेरिमेंट हो गया है ना बेटा। फिर एक बार जब हमें एक चीज पता चल गई कि हाँ cathode से Cathode Ray निकल रही, स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स निकल रहे हैं, अब ये जो पार्टिकल्स या Cathode Ray निकल रहे हैं इनका नेचर क्या है, इनकी प्रॉपर्टीज क्या है, इनको पता करने के लिए कुछ सपोर्टिव एक्सपेरिमेंट्स हुए। उन सपोर्टिव एक्सपेरिमेंट्स के जरिए जे जे थॉम्सन ने एक कई तरह से आप बोल सकते हो कुछ प्रॉपर्टीज लिस्ट की, तो वो प्रॉपर्टीज यहां पे लिखी हुई है, मैं बारी-बारी से पढ़ता हूं। Cathode rays start from cathode and move towards the anode, this is very obvious. Cathode से स्टार्ट करते हैं, एनोड की तरफ मूव करते हैं। These rays themselves are not visible, not visible to human eyes, मतलब हम लोग इन रेज को देख नहीं पाते हैं, ठीक है।
But their behaviour can be observe with the help of certain kind of materials, fluorescent या phosphorescent material which glow when hit by them. आ, इनका हम लोग तो नहीं देख पाते, लेकिन इन पार्टिकल्स की वजह से जब ये पार्टिकल्स स्ट्राइक करते हैं तो कुछ मटेरियल्स ब्राइट स्पॉट दिखाते हैं, उनकी मदद से हम इनको ट्रेस कर सकते हैं, मतलब हम इनको पता लगा सकते हैं, हम इनका पता लगा सकते हैं, ठीक है। In absence of electric और magnetic field these rays travel in straight line, this is very important. अगर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तब ये रेज स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती हैं, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती हैं, ठीक है। अगर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट होंगी तब ये स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल नहीं करती, ये डिफ्लेक्शन शो करती हैं, डिफ्लेक्शन शो करती हैं, स्ट्रेट लाइन में नहीं ट्रेवल करती हैं, डिफ्लेक्शन। अगर कोई पार्टिकल इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में डिफ्लेक्ट होता है तो ये प्रूफ है कि वो चार्ज पार्टिकल है, क्योंकि न्यूट्रल पार्टिकल कभी भी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में डिफ्लेक्ट नहीं होता है। अगर डिफ्लेक्ट हो रहा है तो ये प्रूफ है कि उस पार्टिकल के ऊपर कोई ना कोई चार्ज जरूर है, जरूर है। तो बाद में देखा गया कि जब इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो इन पे डिफ्लेक्शन होता है, इन पार्टिकल्स में डिफ्लेक्शन होता है, और डिफ्लेक्शन का जो नेचर है वो ये शो करता था कि इन पार्टिकल्स पे नेगेटिव चार्ज है। मतलब जो डिफ्लेक्शन का डायरेक्शन है वो ये इंडिकेट करता था कि cathode रेज पे नेगेटिव चार्ज होता है, cathode रेज पे नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। ये सब सपोर्टिव एक्सपेरिमेंट से बेटा, ये तो मेन एक्सपेरिमेंट था, ये सब सपोर्टिव एक्सपेरिमेंट से, ठीक है। The intensity of glow will only depend on the kinetic energy of cathode rays. जो रेज ट्रेवल कर रही ना उनकी एनर्जी पे डिपेंड करता है, वो इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि आप अंदर कौन सी गैस लेते हो और आपके cathode का मटेरियल क्या है। वो सिर्फ इस बात पे डिपेंड करेगा कि जो cathode रेज ट्रेवल कर रही हैं उनके अंदर कितनी काइनेटिक एनर्जी है। अब आप बोलोगे सर उनकी काइनेटिक एनर्जी कहां से आएगी, काइनेटिक एनर्जी कहां से आएगी? तो एक्चुअली ये जो आप पोटेंशियल अप्लाई किए हो, आपको अभी बताया था, यदि आप किसी चार्ज पार्टिकल के अक्रॉस पोटेंशियल अप्लाई करोगे तो चार्ज पार्टिकल्स में काइनेटिक एनर्जी होगी। आप इतना ज्यादा पोटेंशियल अप्लाई कर रहे हो तो ये इलेक्ट्रॉन्स जब या जो काइनेटिक एनर्जी मिलेगी तो उस ढेर सारी काइनेटिक एनर्जी के साथ जब यहां पे स्ट्राइक करेंगे तो जो kinetic energy of travelling particle होगी वो भी डिसाइड करती है कि इंटेंसिटी कम होगी, ज्यादा होगी, ब्राइटनेस कम होगी या ज्यादा होगी। अब मटेरियल ऑफ cathode, जहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, cathode रेज जहां से निकल रही है या जो गैस है डिस्चार्ज ट्यूब में, वो डिसाइड नहीं करेगा कि इंटेंसिटी ऑफ ग्लो कैसा होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
या पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ भी नहीं है बेटा, ज्यादा कुछ नहीं, मैंने सारी बातें बता ही दी हैं आपको यहां पे। नेक्स्ट पेज, हाँ, the characteristic of cathode rays. अब ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जो कैरेक्टरिस्टिक मतलब जो प्रॉपर्टीज है Cathode Ray की, जो प्रॉपर्टीज हैं Cathode Ray की, वो इस बात पर डिपेंड नहीं करती हैं कि वो जो ट्यूब है उस ट्यूब के अंदर आपने कौन सी गैस ली है और जो cathode है उसका मटेरियल क्या है, मतलब वो गोल्ड का बना हुआ है, प्लेटिनम का बना हुआ है, कॉपर का बना हुआ है, सोडियम का बना हुआ है। मटेरियल ऑफ cathode और जो गैस ले रखी है डिस्चार्ज ट्यूब में वो अफेक्ट नहीं करती हैं Cathode Ray की properties. And this is very important, this is very important, this last point is very important. Actually ये प्रूव करता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बेसिक कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ एटम है। क्यों? क्योंकि अगर ये बेसिक कॉन्स्टिट्यूएंट नहीं होते तो फिर इनकी जो प्रॉपर्टीज होती वो गैस चेंज करने पे चेंज हो जाती, मटेरियल ऑफ cathode चेंज करने पे चेंज हो जाती। मतलब ध्यान से सुन लो, हम लोगों ने कुछ सपोर्टिव एक्सपेरिमेंट्स के लिए, हम लोगों ने नहीं, उस समय के साइंटिस्ट ने जो सपोर्टिव एक्सपेरिमेंट्स किए वहां से एक चीज पता की उन्होंने, वो चीज ये थी कि जो Cathode Ray हैं, Cathode Ray का उन्होंने Q बाई एम पता किया। क्या पता किया बेटा? Q बाई एम, मतलब Cathode Ray, Cathode Ray का Q बाई एम पता किया। Q नहीं पता किया, M नहीं पता किया, Q बाई एम पता चला। इस एक्सपेरिमेंट से हमें इलेक्ट्रॉन का चार्ज नहीं पता चला, हमें इलेक्ट्रॉन का मास भी नहीं पता चला, लेकिन ये रेशियो जरूर पता चल गया। ये रेशियो कैसे पता चलता है ये फिजिक्स में आप पढ़ोगे, मैं उस डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा, लेकिन हाँ पढ़ोगे जरूर ये, और बहुत बेसिक है बेटा, है ना। डिफ्लेक्शन को जीरो करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड में डिफ्लेक्शन और इलेक्ट्रिक फील्ड के डिफ्लेक्शन को इस तरह से मैनेज करते हैं कि कोई डिफ्लेक्शन ना हो, वहां से हमें क्यू बाई एम मिल जाता है। हम ये मान के चल रहे हैं कि वो क्यू बाई एम बाद में जब आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन अभी मेरी बात पे बस इतना ध्यान दो कि इस एक्सपेरिमेंट से हमें इलेक्ट्रॉन का चार्ज नहीं पता चला, हमें इलेक्ट्रॉन का मास नहीं पता चला, एक्चुअली हमें ये रेशियो पता चला। और खास बात क्या थी कि ये रेशियो फिक्स था, मतलब लगातार कांस्टेंट था, लगातार कांस्टेंट था, लगातार। लगातार का मतलब क्या है, आप गैस को अगर जो ट्यूब थी, ट्यूब के अंदर अगर आप गैस बदल देते, जैसे हाइड्रोजन रखी तब भी क्यू बाई एम की वैल्यू वही, ऑक्सीजन रखी तब भी क्यू बाई एम की वैल्यू वही, एयर रखा तब भी क्यू बाई एम का वैल्यू वही। इसका मतलब है कि ये जो क्यू बाई एम है Cathode Ray का, ये इस बात पे डिपेंड ही नहीं कर रहा था कि अंदर गैस कौन सी ले रखी। सिमिलरली इस बात पे भी नहीं डिपेंड कर रहा था कि मटेरियल ऑफ cathode आपने क्या ले रखा है, इस बात पे ये डिपेंड नहीं कर रहा था। मतलब ये जो पार्टिकल है इसका जो स्पेसिफिक चार्ज है किसी और चीज पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है। तो इससे ये प्रूव हुआ कि ये पार्टिकल बेसिक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल होगा किसी भी एटम का।
एटम का ये बेसिक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल है जो कि हर एटम में प्रेजेंट होगा, चाहे वो हाइड्रोजन का एटम हो, चाहे वो हीलियम का एटम हो, चाहे वो ऑक्सीजन का एटम हो, चाहे वो गोल्ड का एटम हो, चाहे वो कोई सा भी एटम हो, ये पार्टिकल हर एटम में प्रेजेंट होगा। यहां से ये बात पता चली। तो ये चीज इंपॉर्टेंट है कि Cathode Rays का जो Q by M है वो कांस्टेंट होता है, that does not depend, does not depend on material of electrodes and nature of gas present in the cathode ray tube. This is very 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 important. तो Q by M पता चल गया। अब Q by M की वैल्यू हमको पता है, फिर इसके बाद में Q कैसे पता चला? Actually Millikan's oil drop experiment हुआ, इसके बाद में एक एक्सपेरिमेंट हुआ मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट, वहां से इलेक्ट्रॉन का चार्ज पता चला। तो इस एक्सपेरिमेंट से Q by M पता चला इलेक्ट्रॉन का। फिर मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट हुआ, उससे Q पता चला, मतलब इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना। अब Q by M पता था, Q पता था, तो एक फिफ्थ क्लास के बच्चे को दे दिया कि बेटा ये लो, Q by M पता है, Q पता है, जरा M की वैल्यू निकाल के बता दो। तो उसने M की वैल्यू निकाल के बता दी, इसमें कुछ भी नहीं था। ठीक है, तो आज Cathode Rays तक ही रहने देते हैं, Anode Rays बेटा हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे, आज काफी समय हो गया। देखो Cathode Rays तक आने में आपको Cathode Rays में क्या याद रखना है, cathode rays basically negatively charge electrons हैं, नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स हैं। वो इलेक्ट्रॉन्स कैसे नेगेटिवली चार्ज हैं? क्योंकि वो डिफ्लेक्ट हो रहे थे इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में, और डिफ्लेक्शन का डायरेक्शन हमको ये बता रहा था कि इन पे चार्ज नेगेटिव होगा। तो Cathode Rays और कुछ नहीं बल्कि नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स हैं। कुछ बातें और कर लेते हैं जो कि हो सकता है कि आपको कहीं ना कहीं मिल जाए। जो सरफेस होता है, जो cathode का सरफेस है, cathode के सरफेस से हमेशा परपेंडिकुलर निकलते हैं cathode rays. Cathode rays cathode surface से परपेंडिकुलर निकलते हैं, मतलब सो, ये मैं लिख नहीं रहा हूं, आप अपने शब्दों में लिखना चाहना तो लिख लेना। मान लो cathode ये है, तो cathode के सरफेस से परपेंडिकुलर निकलते हैं Cathode Rays. Cathode Rays कैसे निकलेंगे बेटा? परपेंडिकुलर, ठीक है, परपेंडिकुलर। अच्छा मान लो मेरा ऐसा है cathode, सपोज cathode ऐसा है, मान लो ये cathode है, तो फिर अब कैसे निकलेंगे? इस सरफेस के परपेंडिकुलर, मतलब ऐसे, ऐसे निकलेगा, ऐसे, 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 ठीक है, ठीक है, क्योंकि ये एंगल कितना रखना है, ये एंगल कितना रखना है सरफेस से 90, ठीक है, सरफेस से परपेंडिकुलर निकलते हैं। और मान लो ऐसा है, सपोज ऐसा है, ऐसा है तो ऐसे निकलेंगे 90, 90, 90, मतलब जो भी cathode का सरफेस है उससे Cathode Rays का emission perpendicular to the surface होता है। Cathode Rays का एमिशन cathode सरफेस से परपेंडिकुलर होता है, सब जगह परपेंडिकुलर होगा, परपेंडिकुलर आप समझते हैं बेटा, ठीक है। तो ये हो गया। एक, एक चीज और बता दूं, हाँ, Cathode Rays में काइनेटिक एनर्जी होती है और ऑब्वियसली वो एक तरह से मैंने बता ही दिया, जब Cathode Rays ट्रेवल करती हैं तो उनके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है। आप बोलोगे काइनेटिक एनर्जी कहां से आई? तो वो जो बाहर आपने पोटेंशियल लगा रखा है, जरा पिछले पेज पे आओ, पिछले पेज पे आओ, ये जो आपने बाहर पोटेंशियल लगा रखा है, इस पोटेंशियल में वो इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट होगा। Cathode Rays इलेक्ट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन का जब एक्सेलरेशन होता है तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी डेवलप होती है। क्या डेवलप होती है? Kinetic energy. तो जब Cathode Rays ट्रेवल करते हैं अंडर दिस हाई वोल्टेज तो उनके अंदर अच्छी खासी काइनेटिक एनर्जी आ जाती है, अच्छी खासी काइनेटिक एनर्जी आ जाती है। तो एक पॉइंट मैं और लिख देता हूं यहां पे, cathode rays, cathode rays travel, travel with a lot of kinetic energy, a lot of kinetic energy and, and, and can ionize, can ionize the gas through which they pass, the gas through which they pass, through which they pass. क्या मतलब है इस लाइन का? ये लास्ट वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और आगे नेक्स्ट क्लास में जब Anode Rays बताएंगे तो ये फिर काम आएगा। मैंने लिखा है कि जब Cathode Rays ट्रेवल करते हैं तो काफी सारी काइनेटिक एनर्जी के साथ ट्रेवल करते हैं और इस काइनेटिक एनर्जी के ट्रेवल करने के कारण जिस गैस से पास होते हैं उसको वो आयनाइज कर देते हैं। तो आयनाइज करने का मतलब क्या है? तो रिमूव इलेक्ट्रॉन, आयनाइजेशन का मतलब है रिमूव इलेक्ट्रॉन। अब मेरी बात सुनना, मान लो, मान लो ये रहा, ये, ये हमारी ट्यूब है, डिस्चार्ज ट्यूब है, ये हमारी डिस्चार्ज ट्यूब है, ठीक है। इधर है हमारा cathode, इलेक्ट्रॉन इधर से निकल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इधर से निकल रहे हैं, यहाँ गैस है, यहाँ गैस भरी है, तो गैस में एटम्स भी तो होंगे। मान लो यहाँ पे कोई सी भी गैस है, मान लो सपोज हाइड्रोजन है, गैस है या कुछ भी गैस है, गैस के एटम होंगे, एटम में इलेक्ट्रॉन्स होगा, एटम में क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स होंगे कि नहीं इलेक्ट्रॉन्स होंगे। जब ये इलेक्ट्रॉन्स बहुत तेज स्पीड से इन इलेक्ट्रॉन से टकराएंगे, आप खुद ही सोचो, मैं बहुत तेज भागते भागते आ रहा हूं बहुत सारी काइनेटिक एनर्जी के साथ, अगर किसी दुबले पतले या किसी मैं, मैं मान लो सेम मास के आदमी के साथ टकराऊंगा तो उसको दूर फेंक दूंगा, क्योंकि अगर कोई पार्टिकल बहुत सारी काइनेटिक एनर्जी के साथ आ रही है, मान लो ये पार्टिकल है, ये पार्टिकल है, बहुत सारी काइनेटिक एनर्जी के साथ आ रही है, ये एटम का इलेक्ट्रॉन है, ये एटम का इलेक्ट्रॉन है और ये Cathode Ray है, तो ये इसको धक्का देगा, ये बाहर निकल जाएगा, खुद भी बाहर चला जाएगा। तो उस काइनेटिक एनर्जी के कारण ये इलेक्ट्रॉन धक्का खा के बाहर चला जाएगा। ये जो इलेक्ट्रॉन का रिमूवल है एटम से, इसी को क्या बोलते हैं बेटा? आयोनाइजेशन। तो Cathode Rays इतनी काइनेटिक एनर्जी के साथ ट्रेवल करती हैं कि जिस गैस से वो ट्रेवल करती हैं उस गैस को वो आयनाइज करते हुए चलती है। आयनाइज करने का मतलब उस गैस के एटम से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करते हुए चलती हैं, क्योंकि जिस इलेक्ट्रॉन से टकराएंगी काइनेटिक एनर्जी के कारण वो इलेक्ट्रॉन भी बाहर चला जाएगा एटम से। तो ये आयनाइजेशन होता है, ठीक है बेटा, आयनाइजेशन होता है।
तो इतनी बातें cathode Rays के बारे में मुझे आपसे करनी थी। नेक्स्ट क्लास में बच्चों Anode Rays पढ़ेंगे और मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट करेंगे। चलिए बच्चे, थैंक यू सो मच।